सबसे बड़ा यहां पर जो जारी की आगा है ESIC की तरब से ESIC की official website पर यह notifications जारी हुआ है applications form से related आपका यह notifications है आपको मैं बता दू कि आपके applications form rejections हो रहे हैं या फिर नहीं हो रहे हैं या फिर आपको applications form को किस परकार से बरना है वो सारी चीज आपको यहां पर मैं बताने वाला हूँ और उस notice का मतलब भी आपको समझाने वाला हूँ कि उस notice के अंदर क्या चीज लिखी वे ठीक है तो यहां पर देख लीजीगा Union Public Service Commission यानकी UPSC की आपको official website पर भी यह चीज आपको देखने को मिल जाएगी या फिर या notifications आपको देखने को मिल जाएगा जो कि आपका UPSC की जो website है क्योंकि जो आपका ESIC का exam था वो UPSC की दोवारा करवाया गया था यहां पर देख लीजीगा notification आपका release हुआ है 22 November को 22 November को आपका notifications release हुआ है notifications के अंदर क्या है वो चीज आपको यहां पर मैं बताऊँगा तो सबसे पहले आपर देख लीजीगा कि UPPSC अनकी Union Public Service Commission had conducted the recruitment test अनकी ESIC का जो dry step UPSC की दोवारा करवाया गया था और कब करवाया था 7 जुलाई 2024 को ओलोर इंडिया के अंदर करवाया गया था results recruitment test was declare किया गया था 12 August को 12 August को आपका result declare किया गया था result के अंदर total 321 जो candidate है उनकी आपर provisional list जारी होई थी ठीक है ये चीज़ आप सभी को नहीं पता है तो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया है लेकिन अब जो सबसे important update बताई गई है कि आपकी यहाँ पर last date क्या रहेगी एक जो सबसे बड़ा applications form के बारे में आपर बतायागा कि वो applications form आपका fill up करना है अगर वो applications form आपको fill up नहीं करोगे तो आपको reject कर दिया जाएगा या फिर आपको बाहर कर दिया जाएगा तो वो आपके लिए कुन सा application form जरूरी है उस चीज़ के बारे में आपर डिसकस करेंगे तो ये point आपके लिए सबसे important रहेगा All sort candidates are required to fill and submit the detailed applications form और आपको DEF भरना बहुत ही जरूरी है जिन candidate ओने अभी तक ESIC के sort list के अंदर उनका नाम आया था और वो candidate अभी तक DEF नहीं भरे है तो वो जल्दी से जल्दी जाकर अपना DEF जरूर से भर दे और आपको क्या करना है जो DEF का मतलब जो detailed applications form है वो आपको भरना है जिन candidate का sort list के अंदर नाम आया था जिन candidate का sort list के अंदर नाम आया था उन candidate को ये भरना है 3321 वो total candidate थे Applications form start हो रहे है official website से official website आपकी कौन सी रहेगी upsconline.nic.in क्या है इसकी official website आपको देखने को मिलेगी और आपको इस official website से ही इसके जो form वगेरा है वो आपको fill up करने है यहाँ पर एक special date भी mention की गई है 25 November से लेकर और आपको यहाँ पर last date 8 December तक आपको क्या करना है यह date दी गई है इस बीच में आपको अपना def complete करना है जिन साथियों ने अभी तक नहीं भरा है वो साथि जल्दी से जल्दी जाकर UPSC की official website पर जाकर अपना def जरूर भर दे और जिनोंने def भर दिया है वो बिल्कुल साई time पर भर दिया है इसकी official website है या तो आपको UPSC.online.in के उपर या फिर आपको UPSC.gov.in दोनों में से किसी भी website पर आप जा सकते है और website पर जाकर आपको क्या करना होगा इसके जो def है उसको def को भरना जरूर है आपको सबसे important बात बता देता हूँ अगर आप def नहीं भरते है जिन candidate का sort list के अंदर नाम आया हुआ है sort listed जो candidate है अगर उन्होंने def नहीं भर पा रहे है या फिर नहीं भरोगे तो वो automatically क्या कर दिये जाओगे reject कर दिये जाओगे इस चीज़ को ध्यान रखना automatically आप reject कर दिये जाओगे इसलिए आप सभी सातियों को detail application form एनकी def भरना जरूरी है यह information आप तक share करना बहुत ही जरूरी था आप सभी सातियों तक यह information पहुचाना बहुत ही जरूरी था कि आपके def के applications form start हो चुके है date भी आपर mention कर दी गई है कि आपकी last 8 December है 8 December तक आप अपना def complete करना है जो भी interesting candidate है जो भी जिनोंने भी shortlist के अंदर जिनका भी नाम आया था वो जल्दी सी जल्दी जाकर def भर दें और बागी आप comment box के अंदर comment कर दें अगर आपके कोई doubt है इस vacancy से related तो आप बिल्कुल से comment कर सकते हैं बागी आपको मिलता है ऐसी ही कोई नई अपडेट से कोई नई information से तब तक thank you so much चाहिए